Good morning friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज का मेरा टॉपिक है रेड कलर के कश्मीरी hibiscus में हम ज़्यादा फ्लावरिंग कैसे पाएँ, कौन से फर्टिलाइज़र यूज़ करें जिससे कि ज़्यादा ब्लूमिंग हो। तो देखिए, ये मेरा प्लांट है, इसमें चार फ्लावर्स आज आए हैं और ये मेरा जो पॉट है ये बारह इंच का है, प्लास्टिक पॉट है। इसी में मैंने इसे लगाया है और बहुत अच्छे से ग्रोथ भी ले रहा है मेरा प्लांट और काफ़ी अच्छा बूसी भी है, हेल्दी भी है मेरा प्लांट। देखिए आप लोग। और कौन कहते हैं कि प्लास्टिक पॉट में प्लांट अच्छे से नहीं चलते हैं? चलते हैं फ्रेंड्स, आपके देख रेख के ऊपर डिपेंड करता है। और आप लोग को तो पता है कि मैं टेरिस में गार्डन करती हूँ, तो इस तरह से देखिए मेरा प्लांट कितना अच्छा बूसी है और बहुत काफ़ी अच्छा है। तो मैं इसमें पंद्रह से बीस दिनों में फंगीसाइड का स्प्रे हमेशा करती हूँ। तो hibiscus के प्लांट को फंगस अटैक का बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होता है, तो आप फंगीसाइड का स्प्रे ज़रूर करते रहिए। पूरे प्लांट को अच्छे से नहलाइए, स्प्रे बॉटल में भरकर अच्छे से स्प्रे कीजिए। इसके बाद इसमें मैं एप्सम सॉल्ट का भी स्प्रे करती हूँ हर बीस दिन में, क्योंकि एप्सम सॉल्ट के स्प्रे से पत्तियाँ बिल्कुल ग्रीन रहती हैं, बहुत ही सुंदर, और इनकी ग्रोथ भी बढ़ती हैं। और गमले में भी एक चम्मच मैं डालकर गुड़ाई कर देती हूँ एप्सम सॉल्ट का, जिससे कि इनकी ग्रोथ अच्छी हो। और उसके बाद फ्रेंड्स, आप फर्टिलाइज़र कौन-कौन से यूज़ करेंगे, तो मैं सबसे पहले बताऊंगी वर्मी कंपोस्ट, क्योंकि उसका रिजल्ट मुझे बहुत अच्छा मिलता है। तो आप गमले में दो मुट्ठी, अगर बारह इंच का गमला है तो दो मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट डालकर गुड़ाई कर दीजिए, और जिससे कि प्लांट की ग्रोथ अच्छी होगी और फ्लावरिंग भी करेगा। इसके बीस दिनों बाद, बीस से पच्चीस दिन, आपको जो भी फर्टिलाइज़र यूज़ करना है फ्रेंड्स, एक साथ सभी फर्टिलाइज़र नहीं देना है, कम से कम बीस से पच्चीस दिन का गैप आपको रखना है। तो देखिए, मैंने ये फर्टिलाइज़र जो जो यूज़ करती हूँ, ये नीम खली है, और आज वर्मी कंपोस्ट मेरे पास ख़त्म हो गया है, लेकिन आप वर्मी कंपोस्ट भी रखिए। और ये seeweed granule है और ये फंगिसाइड पाउडर है। तो आप वर्मी कंपोस्ट भी यूज़ कीजिए, मेरे पास अभी ख़त्म हो गया इसलिए मैं नहीं दिखा रही हूँ। तो सबसे पहले वर्मी कंपोस्ट यूज़ कीजिए, उसके बीस से पच्चीस दिनों बाद ये जो seeweed granule है इसको भी गमले में गुड़ाई करके आप डाल सकते हैं, दो चम्मच, बारह इंच का गमला है तो। या फिर आप चाहें तो लिक्विड बनाकर भी पानी में डुबाकर रात भर रख दीजिए seeweed granule को। उसके बाद स्प्रे बॉटल में डालकर आप पूरे प्लांट को स्प्रे भी कर सकते हैं और गमले में भी लिक्विड दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, आपको नीम खली भी गमले में गुड़ाई कर कर डालना है। नीम खली का भी रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। यदि आप इसको एक मुट्ठी गमले में डालकर गुड़ाई करते हैं तो इंसेक्ट अटैक का चांस बहुत कम ही रहता है इसके स्मेल से नीम खली के। और इसके बीस से पच्चीस दिनों बाद आप इसमें बनाना पील्स का लिक्विड फर्टिलाइज़र दीजिए, या फिर तो आप पाउडर फॉर्म में भी दे सकते हैं, केले के छिलकों को सुखाकर पाउडर बनाकर, या फिर केले को दो दिनों तक आप भिगा दीजिए, उसके बाद उसका लिक्विड गमले में दीजिए, तो जिससे कि इनकी ग्रोथ भी अच्छी होगी और ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा, क्योंकि बनाना पील्स का लिक्विड फर्टिलाइज़र इसके लिए वरदान जैसा है hibiscus के प्लांट के लिए। तो इस तरह से मैं ये अपने इस प्लांट को मैं यही फर्टिलाइज़र देती हूँ फ्रेंड्स, और इसका देखिए रिजल्ट कितना अच्छा है।
तो hibiscus के प्लांट में क्योंकि ये कश्मीरी hibiscus भी है और इसकी देखिए बिल्कुल डार्क वैरायटी है, इसकी हाइट ज़्यादा नहीं जाती है और इनमें फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में होती है। तो जो प्लांट ज़्यादा क्वांटिटी में फ्लावरिंग करते हैं, उनको ज़्यादा फर्टिलाइज़र की भी ज़रूरत होती है फ्रेंड्स। तो फर्टिलाइज़र आप बिल्कुल जिस तरह से मैंने बताया है, उसी तरह से आप फर्टिलाइज़र दीजिए और देखिएगा आपके प्लांट में कितनी ज़्यादा ब्लूमिंग होगी और मेरे प्लांट में देखिए कितनी सारी कलियाँ भी है और ये डेली फ्लावरिंग करता है मेरा प्लांट। तो इस तरह से मैंने अपने इस कश्मीरी hibiscus के प्लांट को रेड कलर के यही फर्टिलाइज़र दिया है और उसका रिजल्ट आप लोग को दिख रहा है फ्रेंड्स। तो आप लोग भी यही फर्टिलाइज़र यूज़ कीजिए और उसके बाद मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके प्लांट की ग्रोथ बढ़ी है कि नहीं और ज़्यादा फ्लावरिंग हुई है कि नहीं। तो इसी तरह से मैं अपने सारे hibiscus के जो प्लांट हैं उनकी मैं देख रेख करती हूँ और यही फर्टिलाइज़र देती हूँ। तो बस फ्रेंड्स, आज का मेरा यही टॉपिक था। अगर आज का वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और hibiscus के प्लांट आप और देखिए, ये दो प्लांट है येलो कलर के, इसे मैंने कटिंग से ही अपने गार्डन में तैयार किया है। और देखिए मेरा मेहनत आज सफल हो गया है फ्रेंड्स, इसमें दो फ्लावर्स आ रहे हैं, दोनों प्लांट में एक एक फ्लावर्स आए हैं और येलो कलर के हैं। तो जब भी हम कटिंग से कोई प्लांट लगाते हैं और उसमें फ्लावरिंग होती है तो बहुत खुशी होती है। तो मैं भी आज बहुत खुश हूँ फ्रेंड्स। देखिए मेरा प्लांट ज़्यादा बड़ा है भी नहीं और मैंने प्लास्टिक पॉट में भी लगाया है और काफ़ी अच्छा हेल्दी है। तो मैंने सोचा फ्रेंड्स क्यों ना आप लोगों से भी मैं शेयर करूँ मेरे कटिंग से जो लगे हुए hibiscus के प्लांट हैं। तो फिर मिलेंगे फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, कोई नए चैप्टर के साथ। और आशा करती हूँ आज का वीडियो ज़रूर अच्छा लगेगा। तो ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।